आज की वीडियो में अपन बात करेंगे कि आप रश्या में कितना कमा सकते हैं यह देखो यह जा रहा है खोट डिलिवरी वाड़ा मालो आप रश्या आ गए उसके बाद सबसे पहले साथ दिन के अंदर आपका बनता है यहां पर राइस्टेशन हेलो दोस्तों स्वागते आप करते हैं आप फिर से नई वीडियो में उमीद करता हूं कि आप सफ बरिया हुआ उवरी कि आघड़ da Jugend कि आप रस्या में कितना कमा सकते हैं महीने कि salary यहां प ruler कद इंडिया बताते हैं कि आप सच में तो ए सबसे पहले आपन बात करते हैं किया आप सच में देड़् दो डग्ट प्रया कमा सकते हैं को हां भी और नहीं कुछ अगर आपके अंदर को इक स्किला को कि هां को काम आता है और आपको लेंगवेग याती है और आपको यह कि रस्यां हमें या तो पिर धर ज़गै आप जिरूर्व लाग तक भी कमा सकते हैं और अधर जो है कि अगर आप इंडिया से उठके यहां पर आजाएंगे और अजेंड कहेंगे कि आप इतना खमाल होगे तो वो सरसर जूट है वो आप नहीं कमा सकते तो वहीं रही बाद दूसरी जो अपन इंडियन या पाकिस्तानी लोग दूसरी क अगर आप तीस दिन काम करोगे और दस से वारा गंटे काम करेंगे तो आप साथ है रूबल महीने का कमाल होगे मिनिमम और जो यहां की एवरेज सेलरी है जो मंतली वो है 55-60 रूबल ठीक है इतना मिन एवरेज सेलरी है यहां पर रशिया में तो सबसे पहले अपन बात करते हैं पर जो सबसे ज़्यादा यहां पर मशूर है वह यांडेक्स कमपनी उसमें क्या है आपको ओनलाइन फूर डिलिवरी करनी होती है आपके मॉवाइल से ही आपने लोकेशन सेट करनी है कहां पर फूर पहुचाना है कहां से लेना है दो सारा आप ने नेरिवेशन आपके और इसमें आप दो-तीन तरीके से कर सकते हैं चाहे आप पाइस्केल ले सकते है यहा एक तो स्कूटर से भी कर सकते हैं यह देखओ यह जा रहा है, एसे इलेक्ट्रोणिक स्कूटर पर यहां पर यहां पर कहीं दूंद ऑगर आप बैठें हों तो वह आपको किसी पार्क में तो ऐसे स्कूटर से पैंतिसो रूबल खमा लेते हैं तो यह है फुदली हिसाब इतना आप आप कैल्कुलेट करो महीने के साथ से तो आपका सतर प्यार बन जाता है इसके बाद दूसरे नंबर पर आप यहां पर टैक्सी की जॉब कर सकते हैं उसके लिए आपका इंडिया वाला लाइसेंस ही च चलती है इनसे आप connect करके अपनी taxi आपको taxi यहां पर यहां तो अपनी taxi मिल जाती हैं यहां फिर आप रहंगे टेक्सी ले सकते हैं यो करीवें है हैं से 1,500 पर दे के साथ से आप को एक्सी मिल जाती है तो उसमें भी आप 3500 रूबल से चार्या रूबल आप खंबा लेते हैं कई दिन कम भी कम पाते हैं वो राइड के हिसाब से होता है और कई वार सबसे जादा अभी जो नई प्रॉब्लम जो चल रही है रश्या में बहुत आपको बता दूँ कि पहले क्या होता था कि पहले लेंग्वेज सर्टिपिकेट बन जाता था इदर उदर से अब एक दो साल से बहुत स्टिक हो चुका है अब बहुत सारे इंडियन डिपोर्ट इस लिए हो रहे हैं कि उनके पास लेंग्वेज से अगरवा वर्क वीजे पे यहां पर आ रहे हैं और अप्लाई करेंगे ति आपको लेंग्वेज सर्टिकेट चाहिए होता है तो साल बार साल ये कुछ ना कोछ नया उसके साथ भढ़ाते जा रहे हैं सबसे पहले आपको आते यहां पर registration कराना पड़ेगा, उसके बाद आपको अपनी medical book बनानी पड़ेगी, फिर आपको अपना green card बनाना पड़ेगा, फिर आपको language certificate बनाना पड़ेगा, उसको clear करना पड़ेगा, यह सारे certificate होंगे, फिर आपका work permit बनेगा, उसके लिए work permit के लिए अप्लाई करना, तो अनके नए ब्लॉग में तब तक के लिए, बाइबाए, टेक क्याएब, टेक क्याएब, टेक क्याएब,